को पिजिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट चेप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं इसको कि मों लोक्तर बोलते हैं हां वेक्टर तो वेक्टर यह बड़ा fundamental बड़ा important chapter है जैसे कि body का skeleton होता है धाचा होता है उसी पर पूरा सरीर बुना होता है वैसे मेरो करते हैं physics का skeleton है वो vector है अगर आपको vector समझ में अच्छे से आ गया तो आपको समझिए कि 50% समापत हो गया mechanics का क्योंकि जब आप kinematic पढ़ेंगे प्रोजेक्टाइल पढ़ेंगे न्यूटन्स ला पढ़ेंगे सर्कुलर मोशन पढ़ेंगे रोटेशनल मेकैनिक्स हर जगां vector है प्रस्त में जाएंगे तो electric field, electrostatics में electric field, magnetic field सब जगां vector है तो वेक्टर क्या है कि हर चेप्टर में घुसा हुआ है तो बीना vector को अच्छे से समझे physics में गुजारा नहीं हो सकता है वेक्टर को बहुत अच्छे समझेंगे वेक्टर अच्छे आगया तो यह समझेए अपका पूरा वैश्जा मैकनिक्स का टेंशन्य वैसे समाप्थ हो जायागा तो वेक्टर होता क्या है अब करते हैं कि फीजिकल कॉंटिटी जो होते हैं जिनको मिजर कर सकते हैं कि नभी आप सकते हैं वा फीजम वांटिटी होते हैं जैसे फेजल वीज सकते हैं जासे इन को 20 में न च pseudo rate ृम को पार सकते हैं पार वेता लेके वैंध पार्णान सकते हैं भद चरे हैं स्पक्राय है पांच वीज Top 6 डर सकते हैं पांच के यूओ आइस सकते हैं से आप ना आप सकते हैं इतना गुस्ता है आपसे गुस्ता है लेकिन आप उसको मिजर नहीं कर सकते हैं इतना नाराज है लेकिन आप उसको मिजर नहीं कर सकते हैं इतना इमाउंट वह सब जो भावनाय वाले चीज़ें उसको लोग नाप मेजर नहीं कर सकते हैं तो वह सब फिजिकल क्वांटी नहीं आएंगे फिजिकल क्वांटी वह होंगी जिनको मेजर कर सकते हैं ठीक है बिलकुल छोटी-छोटी पॉइंट्स में लग सुरू करेंगे कही दो तरिके क्वांटी होता है एक होता है वेक्टर और एक होता है इसकेलर तो वेक्टर के पास क्या हो निए इस यह जैसे आपको देदेगा तो लेके चल देंगे आप यह कए दो किलो आलो में इस्ट में दे दीजिये आप आप से पुछें कि आपकी एज क्या है आप बोलेंगे टूंटी ये ये लॉंग नॉर्थ ऐसी क्वाइं जिनको जाने के लिए क्यों मैं टूर ही काफी हो क्या बोलते हैं इसके खेंगे अप एक साहं कि וधे कि 10 मेटर चला जो टेन मीटर गए धा की लिफ्शंप नेखर चाया के 법 एक छकुल के ऑगर आप यह एक अगर कितना वह का लुवणपफटाए कितना इस्पेणस इसको नहीं ब्ताइब तो इस्टेंस ओक सब्सक्राइब देखते हैं जो देखते हैं जो एप होता है आपको स्वय है ठीक है इसी बर्थ के ऊपर बोगीं चेक कर रहा है զस 100 km-per-hours train आपके छल रही है लेकिन train का माले जी Sharky 100 देक रहा है तो वो क्या है स्पीड है 10 से कांटिhips की है शुमर्णटी वर्क है पावर है वर्क और एनरजी आगे चलके बताएंगे वर्क इनरजी स्परेबल hat सब्कने शुचनेबल और किना जीम करreaming किया जा सकता है इач सब क्या होते हैं यह सब सकेलर मरें मांस टाइम मास टाइम जो हैं तो के लेद्टों यह सभ्ष्टेक्ट है इसे कौन्टी को जालने के लिएरेक्षन का इनको जडूरत भोता ही नहीं ठीक है यह तो इसकेलर वाला हो गया रूंगाई क्क् Match Sun करता है कि हम मेधनित्य हमको magnitude भी चाहिए हए हो Su इसलंग चाहिएंगे यह वेक्टर के साथ में तो जो डिस्टेंश रोता है वो तो displacement बंगता है। तो displacement इज़े vector quantity वो बताता है कि यहां से चले यहां पे गए आप थीक है velocity साइकल से चल रहा है 10 mps ट्रेन में 100 km per hour बता रहा है लेकिन ट्रेन में direction भी बता रहा है कि आप इस डारेक्षन में जा रहा है स्पीड बलोस्टी जैसी डारीक्षन जोडने से ही स्केलर की साथ मैं य। में टैरेक्ष्टन जोड़ुद जब पर से क्या हैतु थुक्तरे दख्या पर सोच ओगे न किदर धक्का दें अगर हम इधर पुस्थ करेंगे तो इधर जाएगा अगर इसी ब्लोग कोוש आ मितलब फोर्स में डायेक्टन जरूरी है ठीक है मिमन्टम क्या होता है we will सुन पहले नाम से लगए नाम से लग रहा है मोमेंटम बढ़ा भारी इसका मतलब है कि सुंते ही लग जा भारा कि एक थीक है इसका मतलब है कि जो łatइक के परदा पास समयने टिऴ्ड डारेक्शन चाहिए वह वेक्टर होते हैं और एक चीज और बताएंगा के चलके कि magnitude direction के साथ साथ vector को एक और चीज फालो करता है जिसको हम क्या बोलता है triangle rule of edition यह triangle rule of edition कि सिरिया का नाम है हम लोग अभी आगे सीखेंगे physical quantities आप note करेंगे physical quantities having magnitude as well as direction are known as vectors and vector also follows triangle rule of edition इस triangle rule of edition को vector rule of edition भी बोलते हैं इसका मतलब है इसका मतलब है कि वो सारी quantity mind to direction के साथ triangle rule जो follow करेंगे वेक्टर का लाएंगे तो इस सब triangle rule follow करते हैं displacement, velocity, force, momentum, electric field आगे चलके बताएंगे electric field हो गया magnetic field इस सारी जो field वाले होते हैं gravitational field, gravitational field तो acceleration ही होता है velocity के बाद क्या हो गया? acceleration सब एक ही से निकला है, displacement, rate of change of displacement is velocity, rate of change of velocity is acceleration mass into acceleration is force, rate of change of momentum जो सब एक ही जगह से निकले है, अगर एक वेक्टर तो सब वेक्टर होगे, क्योंकि time scalar है, time से divide करते गए, तो किसी vector में जब scalar से हम divide करते हैं तो वो vector ही रहता है, इसके लिए number, इसके लिए number होता है, ठीक है, यह fundamental था, ठीक है, अब हम लोग समझते हैं कि vector को represent कैसे करते हैं, vector को denote कैसे करते हैं, अगर हम कहें कि हम 10 newton force लगाए, ब्लॉक पे हम 10 newton force लगाए, तो आप कैसे जानेगे कि यह 10 newton force है, तो नोटेशन आप विक्टर, वेक्टर को denote कैसे करते हैं, represent कैसे करते हैं, तो representation वेक्टर, वेक्टर को represent कैसे किया दो है, अगर हम आपसे कहें, कि यह block है, ठीक है, आप 10 newton force लगाए, यह 10 newton लगा दिये, उस qor so नहीं रदाजियों क्वुवए नहीं Lewis लगाएं ऐस नूटन लगाएंग चिक है वह तो आप को सलका लगा रहा है तो आपको पता है किंसे पता चलेगा हमें कैसे पता चलिएगे हमको को बताने के लिए आप औरो सी दिखाएंगे तो आप कहेंगे वेक्टर को एक arrow से फ्रिजल करते हैं तो लिए displacement का example लेते हैं मा लेते हैं कि point A से point B तक जाना है तो जब point A से शुरू के B तक गये आप हम लोग कहेंगे कि A से शुरू के B से गये तो यह हो गया अब A से शुरू के B पर ही गया तो यह कैसे पता चलेगा? arrow के direction से, मतलब कि यह देखिया arrow का direction इसका मतलब है कि A से शुरू के B पर गया तो इसको आप लिखेंगे कैसे? A, B लिखेंगे इसके उपर एक arrow ऐसे लगाएं क्योंकि A से सुरू के B तक गया है तो यह A, B वेक्टर होगा, मतलब from A to B तो इसको बोलेंगे वेक्टर A, B और यह direction क्या होगा? A से B की तरफ तो वेक्टर is represented by an arrow वेक्टर तो हम इसा arrow से रिप्रेजेंट करेंगे arrow की starting point को हम लोग बोलते हैं, tail होता है और arrow के ending point को हम लोग बोलते हैं, head होता है और जीतना बड़ा arrow होता है, उसी के proportions का magnitude होता है, ठीक है? अच्छा, आप मालेजें कि अगर इसको पुछते हैं कि यह A, B की यह line खिछतेते हैं इसको बोला जाता है, this is called magnitude, magnitude of vector A, B इसको बोलते हैं, जैसे मालते हैं अगर यह 10 meter है, अगर यह 10 meter है, displacement, तो vector A, B को क्या बोलेंगे? 10 meter बोलेंगे, अगर यह velocity है, तो 10 meter per second, अगर यह force है, तो 10 newton, तो यह दो पार्ट होता है, magnitude of direction, किस direction में है? जिस direction में होगा? बेसिक direction में समझ लेते हैं, इसको बोलते हैं, नौर्थ, यह होता है East, यह होता है South, और यह होता है West, यह जे ग्राफिकल नोटेशन है vector का, और जो बीचो बीच होता है North और East के, 45 डिगरी पे उसको बोलते है North East, यहां सिक्दम 45 डिगरी पे North West, यहां 45 डिगरी पे South West, और बोलते हैं South East, ठीक है, तो यह वेक्टर का basic आपको direction यूज करते रहते हैं, ठीक है, और कोई अगर ऐसा direction हो, जो कि North और East के ठीक बीच में ना हो, किसी एंगल पे हो, उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो उसको आप notation, उसको नाम लिखने का तरीका जान जाएगे, अग इस direction को बोलेंगे, 30 degree North of East, East से North की तरफ, 30 degree North of East, ठीक है, इसका मिन्दब है कि जहां से अंगल होगा, वहां से off लगाएंगे, अगर East से अंगल है, तो off East होगा, अच्छा, आप से पूछेंगी ज़रा बताइए कि, 30 degree North of West कैसे बनाएंगे, तो कहेंगे, West से है, North की तरफ, तो ऐसे बन जाएगा, ये अंगल हो जाएगा, 30 degree, ये अंगल हो जाएगा, 30 degree North of West, अच्छा, यहां 30, तो यहां 60 होगा, तो इसका आप यह भी बोल सकते हैं, कि 60 degree, 60 degree, West of North बोल सकते हैं, तो अच्छा, आप से यह पूछेंगी बताइए वा इसको क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे, सोच लिए, अब सुनिए, क्या होगा, इसको बोलेंगे, 30 degree South of East, क्योंकि South की तरफ है, जो सोचेते सही है न, बिल्कुल, ठीक है, इसका मतलब है, कि यह है direction, रिप्रेजेंट करने का तरीका, वेक्टर को arrows रिप्रेजेंट करते हैं, जिए direction में होगा, उधर हमेरो दिखाएंगे, जिस सेंगल को सेंगल के दिखा देंगे, proportion में होना चाहिए, अगर मैं लेते हैं कि यह 10 newton का force है, जो 20 newton का force होगा, proportion में क्या होगा, हमें तो copy पे रिप्रेजेंट करना है, ड्रॉ करना है, इसका मतलब है, जो 10 newton अगर 10 cm रह करते हैं mobile के zoom, मतलब 10 newton है तो जूम करके double कर देंगे तो 20 newton हो जाएगा, जूम करके आदा हो कर देंगे तो 5 newton हो जाएगा, बास समझवाया, तो यह उसी proportion में draw करते हैं, magnitude को जिस proportion में, उसी proportion में लाइन का रखते हैं vector का, जिस proportion में उसका magnitude होता है, इसको बोलते हैं कि यह यहां शुरू, यहां सकत्म, अगर 10 newton है, मतलब यह इस direction में है, अगर arrow ऐसे कर देंगे, तो यह क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, मतलब ठीक है, इसका मतलब है कि vector का कुछ खासियत होगा, direction अगर है तो कुछ इसका property होगा, तो हम लोग कुछ इसका vector का basic property देखते है इस fundamental vector की properties देखते हैं, तो आप लेखेंगे properties of vector, properties of vector, ठीक है, properties of vector, तो छोटी-छोटी बाते हैं समझने के लिए, जैसे माल लेते हैं कि यह, हम समझी कहें कि aero's represent करते हैं, अगर हम करते हैं कि यह 10 newton को force east direction में है, हम लगा रहा है और आप 10 newton forger of west direction लगाईए, क्या होगा resultant, क्या होगा, दोनों को जोडने क्या आएगा, हम 10 से आगे किछने, आप 10 से पीछे किछने हैं, तो बच्चे से भी पूछेंगे तो क्या कहेगा, बच्चा कहेगा कि 0, इसको बोलते है null vector, null vector क्या होता है, null vector होता है, कि vector जिसका की magnitude 0 हो, और 0 को कोई direction नहीं होत होता है, तो क्योंकि vector इसको सम्मान देने के लिए इसे लिखते हैं, this is called null vector, null vector है, इसका मतला है कि अगर ये force F1 है, और इस force को F2 बोलते हैं, ठीक है, तो देखिए जाम से, अगर vector इधर होगा, तब भी arrow इधर ही लगाएंगे, और इधर होगा, तब भी arrow इधर ही लगाएं नौर्थ और चैसाओ, तो vector के उपर arrow ऐसे ही लगाते हैं, तो arrow का direction नहीं पलट देंगे, कि F2 को उल्टा कर दिये, F1 अगर arrow इधर है, F2 पे भी arrow आगे ही होगा, ठीक है, ये, क्योंकि अगर उल्टा अधर डालनेंगे, तो क्या होगा, बार बार सुचना पढ़ेंगे, ये एक ही तरफ रखते हैं, तो देखे ध्यान से अगर ये F1 है, ये F2 है, F1 प्लस F2 वेक्टर का सम क्या है, 0, इसको अगर F2 वेक्टर को क्या हो जाएगा, माइनस F1 वेक्टर, तो ये इसको ऐसे बोलेंगे, कि किसी वेक्टर को अगर हम reverse करते हैं, तो वो negative हो जाता है, मतलब कि if a vector is reversed, it becomes negative, अगर ये vector A है, इसको जब आप उल्टा कर देंगे, इतना ही vector को जब आप उल्टा कर देंगे, क्या हो जाएगा, माइनस A हो जाएगा, तो आप लिखेंगे, if a vector is reversed, फाला प्रापर्टी, if a vector is reversed, if a vector is reversed, it becomes negative, किसी वेक्टर को जब आप reverse करते हैं, तो क्या होता है, negative हो जाता है, ठीक है, जैसे कि for example, अगर कोई ball आया, कोई ball आया 10 meter per second से, ground से टक्राने के बाद, ये ball 10 meter per second से उपर चला गया, एक ball आया नीचे की तरफ, टक्राया जमीन से, 10 meter per second से आया नीचे, और टक्कर खाके 10 meter per second से चला गया, तो यह पहले के velocity दूसरे velocity में क्या relation होगा तो हम लोग यह कहेंगे कि अगर इस velocity vector को अब V1 कहते हैं नीचे वाले को उपर वाले को V2 कहते हैं तो बस हम यह समझ गए कि V2 equals to minus V1 यह V1 equals to minus V2 अभी उसको क्या देंगे क्या बोलेंगे वो सब बाद की बिसा है मतलब नीचे वाला प्लस है तो उपर वाला minus और उपर को प्लस कहेंगे तो नीचे minus समझ माया अगर east plus है तो west minus अगर west plus है तो east minus अगर north plus है तो south minus अगर south plus है तो north minus मतलब कि जो vector reverse करते ही क्या होता है नेगेटिव हो जाता है वासमझ में आया इस छोटी सी बात है इस वेक्टर जीवर्स इट बिकम्स नेगेटिव तो इसके बाद हम लोग नेक्स प्रापर्टी देखते हैं प्रापर्टी क्या मतलब छोटे-छेटे points है वेक्टर के जैसे हम करते हैं कि मालिजे कि यह block है क कोई इस पर दस नूटन फोर्स लगाते हैं ऐसे ना पुल कर पुस कर रहें block को अचा कोई दूसरा क्या करता है इसको 10 नूटन से पुल करता है तो block किस में ज्यादा 30 accelerate करेगा तो दोनों का effect क्या होगा दोनों का effect same होगा इसका मतलब यह दोनों force क्या होते हैं बिलकुल same होते हैं मतलब कि अगर किसी वेक्टर को आप parallel shift करते हैं तो वेक्टर चेंज नहीं करता है अगर दो वेक्टर same unit के same magnitude के same direction के है जैसे माल जीए य यह बी वेक्टर है दोनों का magnitude same है और दोनों का direction same है और दोनों का unit same है तो दोनों वेक्टर क्या होंगे दोनों वेक्टर same होंगे मतलब कि इपे वेक्टर को space में आप कहीं ले जाए कहीं shift कर यह parallel रहेगा तो वो change नहीं करता है इपे वेक्टर shifted parallel to itself it remain the same यह important property किसी वेक्ट है कि इपे वेक्टर is shifted parallel to itself वेक्टर remain the same तो अब इसके बाद हम लोग क्या देखते है कि वेक्टर जो है दो वेक्टर के बीच एंगल कैसे निकाला जाता है यह सब छोटी-छोटी पॉइंट को सीखेंगे तो फिर इस सब को हम आराम से यूज कर पाएंगे to find angle between two vectors दो वेक् way which angle हम लोग कैसे निकालते है कैसेपषार दुते हैं कि कौन सा Itraesta गल लेना है कि मा लेते हैं कि कोई इधर की तरफ Hai ये विक्र वेक्टर देलो साथ हो तो जो ये चोटा वाला एंगल होता है तो कौन सागल लेंगे on लोग हम लोग हम इसा छोटा वाला लेते हैं थीता और अलफा दो एंगल है लेकिन अलफा नहीं लेंगे कहों सा लेंगे यह थीता वाला है तो हम लोग करते हैं कि एंगल निकलने के लिए दो वेक्टर का ज्वाइन टेल टू टेल टू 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 एंगल बिद्वें में फू वेक्टर थे कहें दो एधर के यंगलने के लिए लोग कहते हैं उनका सिथिल इंगलने के विदल न क्या Suppoj तेल को करने संविकेक व्हे दोनोंका पुछ पकड़ लीजै त्यल सिप्ने सन लीजिए और जो छोटा वाले इंगल त्यों को आई यह एक इस चूक्त है जैसे लेता है महां लेता है यह है और यह indem है आ जो調 अगर यह चैजय की थे बता एक जंपे steady यह चालतल करेंग है अब बताइ ये आर भी की अ help कि क्या अंगल होगा हम क्या करेंगे कि अब देखिए एक हेड पर एक हेड पर बी कर तेल रखा हुआए जब कि रूल काता है कि त memb слова और अपुल्ण वे लुश्पर करने वेक्टर वास्तों वही दोनों की बीच क्या होगा वास्तों वही दोनों की बीच है कि दो यहां पे वेक्टर है और यह वी वेक्टर है हแม यह एंगल है 120 यह एवेक्टर इंगल लेंगे एंगल निकालेंगे आभेख़ फिर क्या हेड़ पर तेल है रहे है सब्किरें क्या काताह या टेल होना बजी क्या विआब करेंगे हम लोह क्या है कि यहां कि अध़र हो रहने दीजिए जुकि यहां पे इसको आप यहां किसवले-वेक्टर को शिफ्ट करने पर पार्लेल वो चेंज नहीं करता है इससे क्या फाइदा होगा दोनों का टेल टेल एक साथ आजाएगा तो यह एंगल क्या हो जाएगा अगर 120 डिग्री था यहां पर इस बार एंगल कितना आएगा 60 डिग्री तो एंगल बिटून एंड बी यहां पर एंगल आजाता है कि एक ऐक्कीलेटरर ट्रेंगल है ना एक ऐक्कीलेटर ट्रेंगल बना दिए इस प्रकार से एक ओडर में मालत जहत Ge dis 배直接 चाईक्लिछ उडवर می आए बी और सी एक्साइकली कॉंडर में रहेंगल लिया गया तो पुझा जाया कितना कितना एंगल हो गाएंगल को यहां डिज की अगेंगी सिप्ट करेंगें आगेंगे एंगल बिटून B एंड C एंड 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 C कितना होगा 120 डिग्री 120 डिग्री बॉन पॉनटी डिग्री डिग्री जैसे एक और एक जाम्पल के लिए ट्रेंगल कहीं ले लेते हैं अब राइट एंगल ट्रेंगल बना दिए ए वेक्टर यह B वेक्र अब इस पर वेक्टर ऐसे हैं एक वेक्टर बी वेक्टर और यह सी वेक्टर चलिए कर देते हैं 30 डिग्री एंगल यह 90 डिग्री है और यह अपका 60 डिग्री अब बताए एंगल बिटून एंड बी कितना होगा कितना होगा नाइन्टी डिग्री यह उत्दीक रहा हैं साथ ? sì कि कितना होगा? यहां कोई टेंसम है क्या बिल्कुल नहीं क्योंकि यहां तेल खुदीयार क्या है कोई जरूरत नहीं है यहां भी 30 डिग्री हो अच्छा अंग ब्यटून हैं लुद्वी के लिग्री होगा 60 डि क्लि дорट यहां पर ऑगा यहां पे शब्ण और बढ़ाएंगा थीक पही के ऑगे जोएंगे करेंगे चुर्ट करेंगे क्या यह एक लो इसका मतब एंगल बीट्विन बी और सी क्या होगा एंगल बीट्विन बीट्विन से जो दिख रहा है वही है अगर होता है तो आगे बनाने पर टेल टेल का वही आएगा ठीक है तो इस बड़े चुटे चुटे पॉइंट्स थे आपके ना कि कैसे दो वेक्टर के बीच तो वेक्टर ओन एक्सिस एक्सिस का प्लूरल है एक्सिस तो वेक्टर को एक्सिस पर कैसे रिप्रेजेंट करते हैं तो अब इसको हम लोग ऐसे समझते हैं तो करते हैं कि अगर है कि उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग आज़ेक्षा इसको बोलते हैं तो आज़ेप हैओं यूनिटवेक्टर वेक्टर एलोंग एक्स एक् leaning पिर्फिट्रक हैं इसका मतलब है कि गर अगर कोई 1 unit x पे है तो वह i cap कहलाएगा 1 meter x पे i cap meter 1 meter per second x पे i cap meter per second 1 newton x पे i cap newton समझ भाया इसका महलब यह हुआ कि एक unit को i से रिप्रेजेंट करते हैं x की लाउंग है तो अगर एक unit i है तो 5 unit क्या होगा बताएं यह 5 meter x क्या होगा तो कहेंगे 5i, क्योंकि हमको क्या करना है, direction कौन बता रहा है, i बता रहा है, magnitude कौन बता रहा है, 5i मिल जाएगा, तो क्या हो जाएगा, 5 unit, 5 unit along x, axis हो जाएगा, उसी तरीके से y-axis को represent करने के लिए, उसी तरीके y-axis को represent करने के लिए j होता है, ना, तो j-cap, j-cap is unit vector, unit vector along y-axis, along y-axis, मतलब कि एक मीटर y में हैं, तो उसको j-cap बोलेंगे, तो अगर एक मीटर y में j हैं, तो 5 मीटर क्या होगा, तो 5 मीटर हो जाएगा, 5 j-cap, i, j, k, k होता है, j-axis के लिए, x-axis के लिए i, y-axis के लिए j, और z-axis के लिए, z-axis के लिए, जैड़े k-axis के लिए के लिए k-cap use करते हैं, this is unit vector along z-axis, ठीक है, मतलब कि यह x-axis, y-axis, और यह बाहर की तरफ क्या होता है, z-axis होता है तो यह हो गया i-cap यह हो गया i-cap यह हो गया j-cap और यह बाहर के तरफ क्या हो गया k-cap हो गया बात समझ मैं आया ठीक है तो यह छोटे-छोटे आपके points हैं जिनको आराम से समझेंगे जैसे अगर हम आपसे कहें कि 10-meter west में है अगर east को हम लोग आई करते हैं तो west को क्या कहेंगे माइनस आई अगर 10-meter west में तो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे x-axis पे ठीक है तो यह क्या होगा यह जो vector होगा तो माइनस 10 आई होगा क्योंकि यह negative x में है तो positive x में प्लस है negative x में माइनस आई उसी तरी कि कोई कहे कि 5-meter जो है नेगेटिव आई में तो यह क्या होगा यह होगा 5-j लेकिन चुकि आपोजिर है तो माइनस क्योंकि वेक्टर को reverse करने क्या होता है नेगेटिव उपर है तो प्लस नीचे हो जाएगा माइनस हो जाएगा उसी तरीके से z-axis में अगर बाहर की तरफ है तो 5-k और into plane है तो माइनस 5-k ठीक है तो z-axis को हम लोग into plane of paper out of plane of paper ठीक है तो यह क्या हो गया तो यह होगा k और यह होगा माइनस k और जितना unit होगा उतना लोग लगा देंगे वेक्टर का basic introduction है यह इसको आप आराम से समझेए इसके बात लोग देखेंगे edition of vector ठीक